GDC new vacancies 2023 starting salary and working hours इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे, क्योंकि भाई जब हम लोग तैयारी कर रहे हैं तो हमको उस नौकरी के बारे में भी तो पता रहना चाहिए कि कितने आप लोग को मिलेगा पेमेंट और कितना घंटा ड्यूटी करना पड़ेगा तब जाके आप लोग को ये पेमेंट मिलेगा, है ना। और किसकी करे तैयारी तो मज़े की नौकरी रहेगी। आज की वीडियो में हम लोग इसी को चर्चा करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे ALP, Technician, JE और फिर गुड्स गार्ड का। नमस्कार साथियों, Arjun Coaching Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है, क्योंकि मैं आप लोगों को अभी के डेट में GDC से रिलेटेड एक एक अपडेट दूंगा और बेस्ट आप लोग के लिए कंटेंट लाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। चालीस क्वेश्चन से रह गया है, कल के डेट में आप लोग को मिल जाएगा वो चालीस क्वेश्चन गुड्स गार्ड का। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल के इस प्लेलिस्ट में जाइए और मेरे सभी वीडियोस को देखिए। इसमें आप लोग को पूरा trackman से station master, goods guard, JE कैसे बने हैं, इन सभी का आप लोग को इंटरव्यू मिलेगा। कैसे मैंने अपना आई विज़न इम्प्रूव किया है वो भी आप लोग को पता चलेगा, ताकि मैं मेडिकल फिट हूँ और मैं खुद भी तैयारी कैसे किया, trackman से स्टेशन मास्टर की जर्नी का वीडियो बनाया हूँ, ठीक है। तो इसको ज़रूर देखिएगा। GDC का सिलेबस, लेवल ऑफ एग्जाम, बहुत सारे कंटेंट है। ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए चैनल को नया है तो, और वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। अच्छा, एक चीज़ जैसे कि मैंने प्रीवियस दो वीडियोस में बताया है कि मैथ्स रीजनिंग के लिए कौन सा बुक लें, ठीक है। मैथ्स रीजनिंग के लिए आज मैं बात करूंगा Gk के लिए कि आप लोग को Gk के लिए क्या करना चाहिए। ये जो है रेलवे का खान सर के द्वारा है, ठीक है, और ये खान सर और के द्वारा है। रेलवे का सत्ताईस हज़ार प्लस फैक्ट सार संग्रह है, ईयर वाइज है, टॉपिक वाइज पॉइंटर है, सामान्य अध्ययन है इसमें बयानवे से दो हज़ार बाईस। ये सभी आपके अभी जो एग्ज़ाम होने वाला है ना उसके लिए सभी के लिए इम्पॉर्टेंट है। जैसे कि आपका जो JE हो गया, ठीक है, ALP हो गया, एनटीपीसी के जो भी पोस्ट है, है ना, JE हो गया, ALP गुड्स गार्ड हो गया, Technician, सभी पोस्ट के लिए इसमें आ, ये क्वेश्चंस आप लोग को मिलेगा। आपको अगर ये बुक आ, का लिंक चाहिए तो मैं आप डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। लगभग वही तीन सौ चार सौ के बीच में आप लोग को ये बुक मिल जाएगा। तो अभी के डेट में ये सारा चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट जो मैं शेयर कर रहा हूँ दोस्तों, आप लोग ये बुक को आप लोग परचेज़ कर सकते हैं, चाहे वो मैथ्स हो, रीजनिंग हो, है ना। और ये आपका क्या बोलते हैं Gk के लिए बेस्ट बुक है दोस्तों, क्योंकि Gk भी दोस्तों आप लोग का थर्टी क्वेश्चंस मिनिमम तो रहेगा ही, ठीक है। तो आप लोग कोशिश कीजिए कि अच्छे बुक को फॉलो करने की। चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ का, जो आज का कंटेंट जो है फटाफट बात करेंगे। Starting Salary ALP की अगर आज की डेट में बात किया जाए तो आज के डेट में दोस्तों Starting Salary ALP का जो है ना पैंतालीस से पचास हज़ार रुपये रहेगा। वहीं एक मिनट, वहीं आपका जो Technician का है, Technician की भी बात कर लेते हैं। Technician ए एल पी का जैसे मैंने बताया पचास हज़ार तक रहेगा, है ना, पैंतालीस से पचास हज़ार रुपये। Technician का वहीं पैंतीस से अड़तीस हज़ार रुपये मैक्सिमम जाएगा। JE का बात किया जाए Starting Salary, है ना, मीन्स जूनियर इंजीनियर का, जूनियर इंजीनियर के Starting Salary आप समझ सकते हैं पचास से पचपन हज़ार रुपये रहेगा। चाहे आप किसी भी डिपार्टमेंट के जूनियर इंजीनियर हो, आपका पचास से पचपन हज़ार रुपये सैलरी रहेगा। और गुड्स गार्ड की बात की जाए, है ना, गुड्स गार्ड की बात की जाए तो गुड्स गार्ड का Starting Salary आपका पचपन से साठ हज़ार तक रहता है। तो इन सब में अगर सैलरी की बात की जाए तो गुड्स गार्ड को अच्छा सैलरी मिलता है और JE को भी मिलता है, एएलपी को भी मिलता है, ऐसा नहीं है, Technician को भी मिलता है। अब बात करते हैं Working hours की, ठीक है। Working hours में आपको अगर मैं बता दूं, इनका नौ घंटा फिक्स रहता है, लेकिन ऐसा है कि पंद्रह दिन या चौदह दिन में इनको एक सौ चार घंटे की ड्यूटी करनी रहती है, फिर उस हिसाब से रेस्ट रहता है, ठीक है। और Technician की बात की जाए तो आठ घंटा की ड्यूटी रहती है। JE का ऐसा कोई फिक्स नहीं है कि आपको आठ घंटा ड्यूटी करना है, जहाँ जब मौका मिल जाए तब काम करना है, है ना। और बात की जाए गुड्स गार्ड की तो इनका बारह चौदह घंटा आराम से एक एवरेज में हो ही जाता है, ठीक है। हालांकि उस हिसाब से रेस्ट भी मिलता है। बट आ, बात करते हैं कि Starting Salary और मैंने Working hours की बता दी कि तो सबसे सुकून का इसमें जो पोस्ट है, इसमें सारा पोस्ट लगभग हार्ड वर्क, मतलब हार्ड वर्क तो नहीं, मतलब मेहनत है, means number of hours, duty hours आपको ज़्यादा देने पड़ेगा। Technician जो है और JE जो है ये एक स्टेबल नौकरी है, स्टेबल इन द सेंस मैं आपको बताना चाहूँगा, मीन्स आप अपने फैमिली के साथ इसमें मतलब डेली आप अपना टाइम दे सकते हैं फैमिली को, क्योंकि आपका जो पोस्टिंग होगा वो किसी एक स्टेशन पे होगा, ठीक है, और वहाँ आपका क्वार्टर रहेगा, आपको फिर अपने रेंज में काम करना है आठ किलोमीटर के रेंज में, ठीक है, और आपका क्वार्टर रहेगा, आप डेली घर से निकलेंगे, ड्यूटी करेंगे, फिर घर जाएंगे शाम को, ऐसा रहेगा, ठीक है, Technician और JE में। लेकिन यही चीज़ एएलपी और गुड्स गार्ड की बात की जाए तो इसमें स्टेबिलिटी वाला पोस्ट नहीं होता दोस्तों, हेड क्वार्टर जाना पड़ता है, फिर आपको फिर रेस्ट करना पड़ता है, फिर आप घर जाते हैं, पता नहीं कब घर जा रहे हैं, दो तीन दिन कब लग रहा है, ऐसा मीन्स अपने फैमिली के पास कब जा रहे हैं, ऐसा रहता है। तो किसकी तैयारी करें तो मज़े की नौकरी है, तो ये कहना ही गलत है दोस्तों, ये प्रश्न ही गलत है, क्योंकि देखिए जो ग्रुप डी स्टाफ होते हैं ना, उन लोग के पेमेंट तो जानते हैं कम होता है, तो हर एक ग्रुप डी स्टाफ क्या चाहता है, मेरा सिलेक्शन होए, आगे मैं प्रमोशन में जाऊं, तो प्रमोशन का एक मौका है कि एलडीसी या GDC, है ना, एलडीसी या GDC. तो आदमी क्या देखता है कि कुछ भी पोस्ट मिले भाई, कम से कम ये ग्रुप डी के पोस्ट से तो जाऊं, बस यही सोचता है। तो अगर मैं बात करूं तो ऐसा कुछ नहीं है, आपका जो क्वालिफिकेशन है ना उस पर डिपेंड करता है कि आप एएलपी में जाएंगे कि Technician की JE की गुड्स गार्ड। हालांकि मैंने जो एक परसेंटेज वेटेज देखा कि आईटीआई और डिप्लोमा लोगों के पास है नहीं, है ना, तो ये जो तीन पोस्ट है उसमें बहुत चांसेस कम है और ज़्यादा जो है कि इस चीज़ की चांस कम है कंपटीशन की। कंपटीशन रहेगा दोस्तों, बट क्वालिफिकेशन ही नहीं है कैंडिडेट्स लोगों का, तो क्या है सबसे ज़्यादा जो कंपटीशन होने वाला है ना, वो ग्रेजुएशन वाला जो पोस्ट है, नॉन टेक्निकल जो पोस्ट है वो है गुड्स गार्ड का। इसमें सबसे ज़्यादा कंपटीशन रहने वाला है। मेरी बात को आप लोग ध्यान से सुनिएगा, हर एक एक चीज़ पर मैं इस पर बात करने वाला हूँ। तो Working hours हो गया, प्रमोशन देखिए दोस्तों, प्रमोशन की बात की जाए तो एक एएलपी भी बहुत ऊपर तक जाता है, ठीक है। एएलपी सीनियर एएलपी बनता है, 1900 ग्रेड पे एएलपी का भी रहता है, Technician का भी रहता है, लेकिन वही चीज़ स्टार्टिंग जो ग्रेड पे है JE का 2800 रहता है, लेवल 5 का पद है ये, है ना, और लेवल ये 3 के पद हैं सभी, ठीक है, सॉरी लेवल 2 का है क्योंकि 1900 ग्रेड पे का रहता है एएलपी और Technician, और JE जो है वो 4200 का है, लेवल 6 का पद है। लेवल के हिसाब से देखेंगे तो JE का पद सबसे ऊपर है, ठीक है। लेकिन देखिए अब बात करते हैं हम लोग कि दिमाग में कितना लोड रहता है, ऐसा वाला ड्यूटी कौन सा है। देखिए सभी पोस्ट में काफ़ी आदमी क्या है सुकून से तो बैठ नहीं सकता, सभी पोस्ट ऐसा है कि सुकून से बैठ नहीं सकता, चाहे वो एएलपी हो, चाहे Technician हो, JE हो, गुड्स गार्ड हो गए। Technician का क्या ऐसा है कि आपने अपना काम किया, काम ख़त्म, घर जाओ, ठीक है। JE का ऐसा है कि कभी भी अचानक काम आ सकता है। Technician का भी है, जैसे एसएनटी विभाग में जो Technician है, चाहे हमारे इंजीनियरिंग विभाग में Technician है, जब काम आ जाए तब ड्यूटी करना है, ऐसा है। लेकिन अगर गुड्स गार्ड की बात की जाए तो डेली एक ही प्रकार का काम करना है, है ना, और एएलपी का भी वही चीज़ है। लेकिन बात की जाए कि माइंड किस में सबसे ज़्यादा रिलैक्स रहेगा, तो ऐसा कोई पोस्ट नहीं है इसमें कि जिसमें माइंड रिलैक्स रहेगा। Technician में आप बोल सकते हो, लेकिन ड्यूटी इतना रहता है कि करना पड़ जाता है, और माइंड रिलैक्सेशन वाला कोई पोस्ट नहीं है। ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कैसे ड्यूटी करते हैं और अपने आप का अपना कैसे मैनेज करते हैं, ठीक है। मैं आपको नेगेटिव नहीं कर रहा हूँ, बट इससे ये बताना चाह रहा हूँ कि ड्यूटी देखिए जो भी है करना तो पड़ता है, कि कैंडिडेट्स लोगों का यही सोच रहेगा कि भाई यहाँ से निकलना है, है ना। और ये प्रश्न ही सही नहीं है कि माइंड रिलैक्सेशन होना चाहिए कि नहीं, क्योंकि देखिए सुकून की नौकरी अगर बात की जाए तो रेलवे में है नहीं। रेलवे की अगर सबसे अच्छा जो पोस्ट है ना वो है बाबू की जो पोस्ट मैं मानता हूँ, वो बाबू की पोस्ट अच्छी होती है मेरे हिसाब से, चाहे वो जो भी पोस्ट हो। रेलवे के जो संचालन में जो भी पोस्ट लगे हुए हैं ना, वो काफ़ी नौकरी सुकून वाली नहीं होती है, बस पैसा है। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँ, रेलवे की नौकरी में बस पैसा मेन है, है ना, और यही सबसे बड़ा मोटिवेशन होता है, क्योंकि at the end of the month आपको पैसा मैटर करता है, ठीक है।
तो आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें। मैं और भी टेक्निक और भी वीडियोस लाऊंगा GDC से। आप लोग फुल अच्छे से तैयारी कीजिए और वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए, है ना। सभी पोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप लोग किसी भी चीज़ को अचीव करो, मेन चीज़ है ग्रुप ग्रुप डी से निकलना बाहर, ठीक है। अब देखते हैं पंद्रह तारीख के जो नोटिफिकेशन आएगा उसमें क्या चीज़ मांगता है। सभी पोस्ट अपने अपने जगह पर फिक्स्ड है। अगर पेमेंट की बात की जाए तो JE और गुड्स गार्ड की पेमेंट अच्छी रहेगी, एलपी की भी रहती है, Technician की भी रहेगी। अब आपकी क्वालिफिकेशन के ऊपर डिपेंड है कि आप कौन सा पोस्ट क्वालिफाई करते हैं। ओके दोस्तों, वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर शेयर करें, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। ओके दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।